पच्चन समस्ता के बारे में मैंने पहले वीडियो मेरे चैनल पे डाले हुए है पच्चन समस्ता के बारे में कुछ और जो लक्षन है उसके बारे में आज में बताने माला हूँ तो आईए आपका स्वागत है मेरा नाम है डॉक्टर दीपक केड़े कर में मनोविकार सेक्स रोख सम्मोहन तथा व्यसमी तक क्यों महाराष्ट में अकॉला में प्रैक्टिस करता हूँ कुछ ऐसे लोग है कि जिनको पच्चन संस्ता का विकार है और लक्षन ऐसे है कि देखो उनको बीच बीच में ऐसे एपिसोडिक अटेक आते रहते हैं कुछ दिमाग में टेंशन आ गया कुछ अनबन हो गई पति-पत्नी के अनबन हो गई ब्यavसरा हमें काम के ओपर कुछ लोड़ आ गया मतलब उघकले हो घन्जेट हो गया घुस्ट आ गया ऐसा कुछ हो गया वो दिमाग में रखते है और बाद में वो पतावपत इन फटक पहले जैसा जी मशलाना उनको ऐसे लागता खाना नहीं खाना पेट फूल जाना और फिर उनको इतना जी मशलाता है कि वो उंगलियां डाल के वोमिट कर दालते हैं और उल्टी करने के वाँ थोड़ा सा अच्छा लगता है ऐसा लगता है कि उनको आपना एसीड निकल गया य लगती है और फिर दो तीन दिन के बाद में फिर धीरे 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 वो ठीक हो जाता है फिर मैना दो मेने अच्छे रहेंगा और फिर बात में फिर से एक अधा आटक आजाएंगा तो यह लोगों को जब मेरे पास में आते में पूछता हूं कि भई आप यह देखो कि ऐसा अटेक आने के पहले भी कितने साल से हो रहा है तो लोगो बोले हमको साल भर से ौसाल से थीन साल से है किसक् monarch होता है और तरह हो किया सब निकान लिए और उस पे कुछ मिल रहा है शिर बतात है कि अंदर सुझण है और दवाई लेने से फायदा होता नहीं, आप याप ठीक हो जाते हैं तो फिर मैं बोलता हूँ कि आपको बीमारी जो हुरी है उसका देखो सोर्स क्या है, सोर्स दिमाग में है कहीं तब क्यों इतनी सब टेस्ट करने के बाद में कुछ निकल नहीं रहा है तो सोर्स जो धूंटे रहते हैं तो तीन-चार चीज़ों में से कुछ ना कुछ चीज निकल जाती है एक तो वो विक्ति को अपने आपको पनिश्मेंट करने के इच्छा रहती है अच्छा अपने आपको पनिश्मेंट क्यों करेगा पता नहीं कुछ लोग मैजोचिस्ट होते हैं मतलब अपने आपको तकलीब देने में उनको मज़ा आता है तो उनके दिमाग के उपर कुछ लोड आता है कुछ टेंशन आता है कुछ स्ट्रेस आता है और वो स्ट्रेस बाहर बोलेंगे निया अपने आपको तकलीब देंगे और वो तकलीब उनको ये उल्टियांस उल्टियां के बारे में मतलब आज दिया नो वो उनको तकलीब हो जाती है एक वो होता है ये लोग अपने आपके उपर प्यार नहीं करते है अपने आपको हेट क तरफ ले जाओ, सलेन लगवा, ऐसा करो, कभी होस्पिटल में वर्ति करो, कभी डॉक्टर को घर पर बुलाओ, दो तिन दिन आराम भी हो जाता है, और उसमें सिंपती काफी लोग मिलती है, कुछ अन्बन हो गई, फटाक से उल्टियां शुरू हो गई, सिंपती मिलती है, और वो comparison करते हैं, उनके पास में ज्यादा है, तो उनके पास में नहीं होना चाहिए, तो मेरे पास में नहीं है, उसका दुख है, और उनके पास में नहीं होना चाहिए, उनके पास में जो है, उसके बार में तकलिव है, मतलो उसके पास में नहीं रहेंगा, तो मेरे को अच्छ फिर थाथ से वाहर आजाता है और फिर उल्टिया चुरू हो जाती है, तो में उल्टिया में उसको Psycho Dецothuction की लिए हैं की यह लोगों को इक्स्प्रेस करने में असफलता होती है अंको बोलना है वह एक्स्प्रेस कर पाते पेट में जो है वो रखते नहीं कोई चीच मतलब रख नहीं सकते पचा नहीं सकते मतलब एक्चुली विचार डायजस नहीं करते तो उल्टियां के मतलब वो तरीके से वो बहार आजाता है और वो उल्टियां के रूप से मतलब जो बोल नहीं सकते वो उल्टियां मे है नुट मंभु तेन अब गुसा करते हो लोगों के अउपर खुद के ओपर गुसा करते हैं नंबर चार क्या तनाव है कि यह और इसी टकलिफ हो और इस्टीब हो रही है जो भी हो रा cockroach वो लोगों को बता एक्स्प्रेस करो जिसके साथ में तो वो communication जो है समवात वो deliver कर सामने वाले को next अपिक्षा है बहुत जादा रहती है और लोग अपिक्षा पुरी करते नहीं है और उस समय फिर गुस्सा आता है हम बोलते भी नहीं कि तुमने अपिक्षा पुरी नहीं किया और फिर वो गुस्सा इस तरह से बाहर निकलता है जैसे बहुत सारे psychological factors है वो हम deal करते हैं लोगों को फिर अच्छा महसूस होता है कभी-कभी बहुत ही जादा उल्टिया आने लगी तो फिर IV fluids लगा मतलब सलाइन लगाओ को injection दो ऐसा temporary वो इलाज भी करना पड़ता है मगर basically उसका इलाज है psychotherapy और hypnotherapy तो ऐसे काफी लोग है कि उनको ऐसे पच्छन संस्ता के विकार है और पच्छन संस्ता के विकारों में उल्टिया होना acidity होना बहुत चलन चाती में जलन वह सब पूरा ऐसे उपर उपर आता है फिर धकार आती है हिचके यह लगती है फिर यह लोगों में बहुत painful जाता और इतना अनीजिनेस लगता है फिर उनको इतना अनीजिनेस पेट फुलने के बाद में कुछ सूस्ता नहीं है थिर gease चुट यह लेटरिन साफ नहीं होती यह कभी ज्यादा लेटरिन आ जाती है पेट करता है खाने की इच्छा नहीं होती बिल्कुल खाने की इच्छा नहीं होती जैसा तो आपके आजोबाज़े में बहुत सारे लोग होंगे उनको ऐसे प्राब्लेम होंगे तो आप जरूए वीडियो लोगों को शेर करो ताकि लोग अपना-पना इलाज कर सकेंगे और अपना जीवन शान्ती से आनन से फिट रहे के तंदूस रहे के जी सकेंगे लोग हमको उनलाइन कंसलिडेशन करते हैं सला लेते हैं और उनका प्राब्लेम जो है उसके लिए कांसरिंंग लेते हैं हमारे ह। विदियो जरूर शेर करो ताकि आपका भी हाथ हमारे मिशं PV Кरेड़ेमें लग जाएगा वीडियो आपको अच्छा लागा तो जरू लाइक करो, शेर करो, बेल आइक ओन आता है, उसके पर क्लिक करो, ताकि मेरे वीडियो की नोटिफिक्शन आपको सबसे पहली बार आ जाएंगे, and once again, thanks for watching. झाता है, उसके पहली बार आएंगे, भीडियो आपको ऑन आता है,